नमस्कार, मैं हूं Sanjay Kishore. भारतीय टेस्ट टीम इंग्लैंड में है और टी ट्वेंटी टीम आयरलैंड में। हार्दिक पांड्या की कप्तानी में भारतीय टीम आयरलैंड में दो टी ट्वेंटी मैच खेलेगी। पहला मैच 26 और दूसरा 28 जून को है। दोनों मैच लिस्बन में खेले जाएंगे। टेस्ट मैच एक जुलाई से बर्मिंघम में खेला जाएगा। दरअसल ये टेस्ट मैच पिछली श्रृंखला का हिस्सा है। कोविड के कारण पिछली सीरीज का एक टेस्ट मैच टाल दिया गया था। भारतीय टीम श्रृंखला में दो एक से आगे चल रही है। तब विराट कोहली कप्तान थे। इस बार कमान रोहित शर्मा के हाथों में है। इकलौते टेस्ट के पहले भारत लीस्टरशर में चार दिन का एक अभ्यास मैच खेल रहा है। पर लगता है कि टेस्ट टीम के खिलाड़ियों पर से आईपीएल का खुमार अभी उतर नहीं पाया है। खिलाड़ी अब भी टी ट्वेंटी मोड में नजर आ रहे हैं। टेस्ट टीम के अभ्यास मैच की पहली पारी में टाई टाई फिस हो गई लगती है। हालांकि भारतीय टीम का वो खारिज कर देना जल्दबाजी होगी, मगर इंग्लैंड में सीरीज जीतना इस बार पहले से बड़ी चुनौती होगी। अब हालात ज्यादा मुश्किल हो चुके हैं। इस मुद्दे पर कुछ दिन पहले हमने पूर्व क्रिकेटर सैयद सबा करीम से बातचीत की थी।
आपको क्या लगता है कि इस बार टीम कितने तैयार है इंग्लैंड के खिलाफ, या एक साल में कुछ बहुत कुछ बदल चुका है?
दोनों ही टीमों में बहुत ज्यादा बदलाव आए हैं संजय। जो टीम पिछले बार गई थी उसमें से कई सारे प्लेयर्स इस समय नहीं है, विशेष करके अजिंक्य रहाणे का नाम नहीं है। हालांकि चेतेश्वर पुजारा की वापसी हो रही है, विराट कोहली खुद कप्तानी करेंगे नहीं, एक नए कप्तान के साथ भारतीय टीम जा रही है। भारत का जो भारतीय टीम को जो मैनेजमेंट है उसमें परिवर्तन हुआ है, तो कई सारे चेंजेस हुए हैं। और भारत का मुकाबला इस बार एक स्ट्रॉन्ग टीम के साथ है जो अलग माइंडसेट के साथ खेल रही है। अब बेन स्टोक्स कप्तान है, उसके साथ साथ ब्रेंडन मैकेलम कोच है, उसके पूरा का पूरा परिवर्तन वहां भी हुआ है। तो बहुत ही दिलचस्प दिलचस्प होने वाला है ये, ये, ये टेस्ट मैच और मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ इस टेस्ट मैच को देखने के लिए। और मुझे लगता है ये जो भिड़ंत है एक, एक पॉजिटिव माइंडसेट वाली टीम जो कि इंग्लैंड, इंग्लैंड की है और उसका मुकाबला है एक स्ट्रॉन्ग सॉलिड टेस्ट टीम के सामने, जिसका अप्रोच कुछ अलग प्रकार का रहता है। भारतीय टीम का अप्रोच टेस्ट मैच में है बहुत ज्यादा वॉचफुल होकर और फिर अटैक करना। दूसरी तरफ एक इंग्लैंड की टीम है जो इस समय विश्वास रख रही है पॉजिटिव और रिलेंटलेस अटैक के साथ। तो बहुत ही ये एक शानदार टेस्ट मैच और दिलचस्प टेस्ट, टेस्ट मैच होने वाला है, न ही केवल दो स्ट्रॉन्ग टेस्ट टीम के विरुद्ध, और मुझे लगता है कि दो डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट के विरुद्ध। तो टेस्ट मैच को मैं उस प्रकार से देख, देख रहा हूं। ये डिसाइड करेगा आने वाले समय में कि किस प्रकार से आपको टेस्ट मैचेस खेलना होगा ताकि ढेर सारे लोग अभी भी जुड़े रहें टेस्ट मैच के साथ।
अभ्यास मैच में भारत के स्टार बल्लेबाजों का स्कोर देख लीजिए। रोहित शर्मा 24, शुभमन गिल 21, हनुमा विहारी 3, विराट कोहली 33, श्रेयस अय्यर 0, रविंद्र जडेजा 13, श्रीकर भारत 70। ज्यादा से ज्यादा खिलाड़ियों को अभ्यास का मौका मिल सके इसके लिए कुछ भारतीय खिलाड़ी लिस्टर की टीम से भी खेल रहे हैं। सबसे निराशाजनक बात है कि भारत के इकलौते खिलाड़ी जिन्हें सिर्फ टेस्ट मैच में मौका मिलता है वो खाता भी नहीं खोल पाए।
अभ्यास मैच की पहली पारी में चेतेश्वर पुजारा शून्य पर आउट हो गए। उन्हें मोहम्मद शमी ने आउट किया। ऋषभ पंत ने जरूर अच्छी पारी खेली और छिहत्तर रन बनाए। हालांकि मैं फिर कह रहा हूं कि अभ्यास मैच के आधार पर भारतीय टीम को कमजोर नहीं मान सकते। खिलाड़ियों के सामने दो बड़ी चुनौतियां हैं, टी ट्वेंटी से टेस्ट मोड में स्विच करना और इंग्लैंड की परिस्थितियों में खुद को जल्द से जल्द ढालना। टेस्ट सीरीज पांच मैच की है। पहला टेस्ट मैच पिछले साल अगस्त में नॉटिंघम में खेला गया था, जो ड्रॉ रहा था। लॉर्ड्स में खेला गया दूसरा टेस्ट भारत ने एक सौ इक्यावन रनों से जीत लिया। मैच के हीरो रहे केएल राहुल, जिन्होंने पहली पारी में एक सौ उनतीस रनों की शानदार पारी खेली थी। याद रखना होगा कि इस बार केएल राहुल टीम में नहीं है। लीड्स में खेले गए तीसरा टेस्ट मैच इंग्लैंड ने पारी और छिहत्तर रनों से जीत लिया। चौथे टेस्ट में भारत ने फिर वापसी की और एक सौ सत्तावन रनों से मैच जीतकर श्रृंखला में दो एक से बढ़त ले ली। रोहित शर्मा ने दूसरी पारी में एक सौ सत्ताईस रनों की शानदार पारी खेली और मैन ऑफ द मैच रहे थे। एक नजर डाल लेते हैं श्रृंखला में अब तक के टॉप परफॉर्मर्स पर। सबसे ज्यादा रन जो रूट ने बनाए हैं पांच सौ चौंसठ, रोहित शर्मा दूसरे नंबर पर है तीन सौ अड़सठ रन बनाए हैं, केएल राहुल ने तीन सौ पंद्रह, चेतेश्वर पुजारा ने चार मैचों में दो सौ सत्ताईस रन बनाए, विराट कोहली ने दो सौ अट्ठारह। और बॉलर्स के परफॉर्मेंस पर एक नजर डाल लेते हैं। ओली रॉबिन्सन ने इक्कीस विकेट लिए हैं, जसप्रीत बुमराह ने अट्ठारह, जेम्स एंडरसन ने पंद्रह, मोहम्मद सिराज ने चौदह और मोहम्मद शमी ने ग्यारह विकेट लिए हैं। एक साल में जैसा कि मैंने बताया परिस्थितियां काफी बदल चुकी हैं। विराट कोहली की जगह रोहित शर्मा भारत के कप्तान हैं, तो जो रूट की जगह बेन स्टोक्स इंग्लैंड के कप्तान बनाए गए हैं। रवि शास्त्री की जगह राहुल द्रविड़ कोच है। न्यूजीलैंड के पूर्व कप्तान ब्रेंडन मैकलम इंग्लैंड के नए कोच हैं। तो इस बार टक्कर जबरदस्त रहने की उम्मीद है। भारतीय टीम इतिहास बनाती है या इंग्लैंड की टीम इतिहास दोहराती है, ये देखना काफी दिलचस्प रहेगा। आज बस इतना ही। क्रिकेट और स्पोर्ट्स की दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल NDTV India और NDTV Sports हिंदी को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। साथ ही आप ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट सेंट किशोर। बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।